हेलो दूस्तो मैं मुलसर मवनी आपकी प्यारी फ्रेंड और आज जन्मास्ट मी एना उसलिए हैप्पी जन्मास्ट मी यह मेरे लट्टो को बाद आज मैं गहानी सुनाने वाली हूँ क्रिश्न जी के बाड़े में जो बताना चाहते थे वो गहानी से कि लोग को कुछ गयाम देना चाहते थे उस गहानी से भगवाल जी क्रिश्न जी तो चलिए इस गहानी को सुर करते हैं एक दिन के एक समय की बात है क्रिश्न जी अपनी पत्ती के मनाया है लूप मनी स्वाजिष्ट खाना बहुत चौआओं से खाड़ा थे चाचानक से वो उट गए और दोड़ने लगे थोड़े दूर जाके फिर वो बापस आये और फिर बैटके खाने लगे तो रूप मनी को यह देखके बहुत अजीब लगा तो रूप मनी जाके क्रिश्न जी से पूछी कि स्वामी आप अधर से गए थोड़ा दूर फिर वापस आ गए क्यों क्यों स्वामी तो क्रिश्न जी बोले कि मुझे मेरा भक्त बुला रहा था उसे अपना लक्त पाने में पॉब्लम हो रही थी तो वो फिर अपना लक्त बदर लिया और वो बोला कि यह बहुत हार्ड है उसे लगता है भगवान भी मेरे साथ नहीं दे रहा है तो रोप मनी बोली कि आपको उसका मदद करना चाहिए उसको सही रास्ता बताना चाहिए तो वो बोले कि मैं अपने चहाने से भी उसको नहीं बता सकता हूँ जो अपना लक्स बदलते रहता है वो कभी कामिल नहीं हो पाता है हतकते रहता है तो दोस्तों इस गहानी से हमें यह कृष्ने जी बताने जय बाले हैं कि यह हम लोगों को अपना लक्स बदलते नहीं रहना चाहिए एक लक्स को पेले पूरा करकर रहना, उसमें मेहनद लगाना चाहिए, फिर वो जब हो जाता है, फिर दूसरे लक्स लेना चाहिए तो दोस्तों आप प्रामिस कीजिए आप लख्स एक लख्स करने के बाद ही बुलाएंगे और जो एक लख्स कर रहे हैं उसको अच्छे से करेंगे और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसे जो पहल बाला बतन है उसको दवादोर से करना ना भुले और कमेट करते तो जरूर बताईएगा कि क्या इसे लखा आपको ये वीडियो ओके बाई फिन अख्ले काने में विलूंगी